हेलो स्टूडेंट्स, प्रश्नावली बारह दशमलव दो के प्रश्न क्रमांक सात को आज हम लोग हल करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो ये प्रश्न पढ़ लेते हैं ताकि हमें पता चले कि इसमें हमें क्या-क्या दिया गया है और क्या ज्ञात करना है। देखिए, इसमें लिखा है कि एक पतंग तीन भिन्न-भिन्न शेडों के कागजों से बनी है। एक पतंग है, पतंग तो आप सभी लोगों ने देखी होगी और आपने पतंग उड़ाई भी होगी बचपन में या अभी भी। देखिए, और तीन भिन्न-भिन्न शेडों के कागजों से बनी है। पतंग का जो पतंग बनी है वो है तीन कलर से बनी हुई है और शेडों का मतलब होता है भिन्न-भिन्न, मतलब अलग-अलग, शेडों मतलब कलर, तो अलग-अलग कागजों से बनी हुई है और कागजों के कलर अलग-अलग हैं जो कि तीन रंग के हैं। इन्हें आकृति बारह दशमलव एक में फर्स्ट, सेकंड और थर्ड से दर्शाया गया है। तो इसमें आकृति दी गई है और आकृति में फर्स्ट, सेकंड, थर्ड से दर्शाया गया है। तो हम आकृति एक बार नज़र डाल लेते हैं आकृति पर। ये देखिए, ये पतंग है और ये पतंग की पूंछ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फर्स्ट में एक अलग प्रकार का कलर है, सेकंड में वाइट कलर है और थर्ड में ये पीला कलर है। तो ये तीन अलग-अलग प्रकार के शेड हो सकते हैं पतंग के। तो यहाँ पे ये पतंग है। अब आगे लिखा है कि पतंग का जो ऊपरी भाग है बत्तीस सेंटीमीटर विकर्ण का एक वर्ग है। तो ये देखिए, ये पतंग है, पतंग का जो ऊपरी भाग आपको दिख रहा है ये वाला, जिसे हम ए बी सी डी नाम दे सकते हैं इस तरीके से। तो ये ए बी सी डी जो भाग है ये पतंग का ऊपरी भाग कहलाएगा। अब इसमें क्या है कि एक विकर्ण है और विकर्ण जो है इसमें देखिए क्या लिखा है, पतंग का जो ऊपरी भाग है बत्तीस सेंटीमीटर विकर्ण का एक वर्ग है। तो यहाँ पे ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये बत्तीस सेंटीमीटर का है, तो ये बत्तीस सेंटीमीटर का विकर्ण है। तो ये भी कितना है, बत्तीस। अब क्वेश्चन को आगे पढ़ते हैं। बत्तीस बत्तीस सेंटीमीटर विकर्ण का एक वर्ग है। तो असल में जो ए बी सी डी है वो एक वर्ग है और वर्ग के विकर्ण बराबर होते हैं, इसलिए जितना ए सी होगा उतना ही क्या होगा, बी डी होगा। तो वर्ग के विकर्ण आपस में कैसे हैं, बराबर हैं। अब इसके बाद क्वेश्चन को आगे बढ़ते हैं। इसमें लिखा है और निचला भाग छः सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर भुजाओं का एक समद्विबाहु त्रिभुज है। तो यहाँ पे हम चित्र में देखते हैं ये पतंग का निचला भाग है और इसे हम डी और यहाँ पे हम नाम दे सकते हैं ई और एफ, ई एफ। तो जो डी ई एफ है ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है, क्योंकि पतंग का जो निचला भाग है इसकी दो भुजाएं समान दी गई हैं। क्वेश्चन आप देख सकते हैं, निचला भाग छः, छः और आठ, तो दो भुजाएं समान हैं, समान दो भुजाएं हैं इसलिए ये समद्विबाहु त्रिभुज है। तो डी ई एफ एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें दो भुजाएं समान हैं, छः सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर, और ये आठ सेंटीमीटर है नीचे वाली, तो ये तीसरा शेड है। ठीक है, तो निचला सिरा ज्ञात कीजिए कि प्रत्येक शेड का कितना कागज प्रयुक्त किया गया है। तो हमें ज्ञात ये करना है कि प्रत्येक कलर का कितना कागज यहाँ पे प्रयोग किया गया है। तो बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले तो हम इस पतंग में जो हमने आकृति बनाई हुई है, अब पतंग मान लेते हैं, पतंग चित्रानुसार या आकृति से पतंग का ऊपरी भाग ए बी सी डी है तथा निचला भाग डी ई एफ है। तो हम लिखेंगे आकृति से माना पतंग का ऊपरी भाग ए बी सी डी है तथा निचला भाग, आ, इसी के बारे में थोड़ा और लिख लेते हैं कि पतंग का ऊपरी भाग ए बी सी डी है जो कि एक वर्ग है, जो कि एक वर्ग है, और इसका जो विकर्ण है वो दो विकर्ण होंगे, एक तो होगा ए सी और दूसरा होगा बी डी। तो लिखेंगे इसका विकर्ण बत्तीस सेंटीमीटर है तथा विकर्ण पहला विकर्ण है ए सी और दूसरा है बी डी, दोनों आपस में बराबर होंगे। तो हम लिखेंगे ए सी बराबर बी डी बराबर, और ये क्वेश्चन में हमें दिया गया है बत्तीस सेंटीमीटर विकर्ण है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे थर्टी टू सेंटीमीटर, ये विकर्ण हमें दिया गया है। अब देखिए, तथा पतंग का निचला भाग डी ई एफ एक समद्विबाहु त्रिभुज है, तो नीचे लिखेंगे तथा, या फिर लिख सकते हैं और, पतंग का निचला भाग डी ई एफ एक समद्विबाहु त्रिभुज है। तो इस तरीके से लिखेंगे जिसमें डी ई और डी एफ दोनों छः छः के हैं, तो यहाँ पे हम लिखेंगे जिसमें डी ई बराबर डी एफ बराबर छः सेंटीमीटर और ई एफ आठ सेंटीमीटर, ई एफ बराबर आठ सेंटीमीटर। तो ये आकृति के बारे में हमने लिखा जो हमने ए बी सी डी करके माना है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, सबसे पहले अगर हम वर्ग का क्षेत्रफल पूरा निकालें तो हमें भुजा पता होनी चाहिए, लेकिन हमें इसमें चूंकि क्वेश्चन में ये तो दिया गया है कि ए बी सी डी एक वर्ग है जो पतंग का ऊपरी हिस्सा है, ये ए बी सी डी एक वर्ग है, लेकिन वर्ग का क्षेत्रफल हम कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए हमें वर्ग की भुजा पता होनी चाहिए, लेकिन भुजा नहीं दी गई है, केवल एक विकर्ण दिया गया है। यहाँ से लेके यहाँ तक ये बत्तीस दिया गया है, तो हम यहाँ पे राइट कर सकते हैं बत्तीस सेंटीमीटर।
और ये भी बत्तीस है। तो यहाँ पे एक आइडिया लगाएंगे। वो क्या आइडिया होगा कि यहाँ से लेके यहाँ तक यदि बत्तीस है तो वर्ग के विकर्ण एक दूसरे को क्या करते हैं, समद्विभाजित करते हैं ना। तो यहाँ पे एक पॉइंट मिलेगा जिसे हम नाम दे सकते हैं कुछ भी, जैसे हमने ओ नाम दे दिया तो बी ओ एक पॉइंट हो गया। तो वर्ग के विकर्ण एक दूसरे को जब समद्विभाजित करते हैं तो बत्तीस के दो टुकड़े हो जाएंगे सोलह सोलह के। तो ए से लेके ओ तक सोलह सेंटीमीटर होगा और ओ से लेके सी तक ये भी सोलह सेंटीमीटर ही होगा, होगा कि नहीं। तो ये सोलह हो गया। अब इसके बाद ये भी बत्तीस है तो ये भी ऊपर कितना हो जाएगा, सोलह सेंटीमीटर, और ये भी कितना हो जाएगा, ये भी सोलह हो जाएगा। तो अब हमें इससे क्या हेल्प मिलेगी, इससे हमें ये हेल्प मिलेगी कि हमें वर्ग की एक भुजा पता पड़ जाएगी। अब आप सोच रहे होंगे कि कैसे पता चलेगी ये वाली भुजा। तो देखिए बी ओ सी एक समकोण त्रिभुज बन जाएगा, बनेगा कि नहीं। यहाँ पे नाइन्टी बनेगा क्योंकि लंब है। और समकोण त्रिभुज में जब दो भुजाएं पता हो तो तीसरी भुजा पाइथागोरस से पता हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। तो हम यहाँ पे बी सी का मान निकाल लेंगे जो कि एक वर्ग की भुजा होगी, होगी कि नहीं। तो जितनी फिर ये होगी उतनी ही ये होगी, उतनी ही ये होगी और उतनी ही ये होगी। तो वर्ग की यदि हमें भुजा पता चल जाए किसी भी तरीके से तो भुजा का वर्ग कर देंगे, भुजा का वर्ग तो वर्ग का क्षेत्रफल मिल जाएगा। तो बहुत सिंपल है, हम क्या लिखेंगे, समकोण त्रिभुज आकृति में समकोण त्रिभुज बी ओ सी में। तो पहले तो हमें ये लिखना पड़ेगा कि वर्ग के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, तो इसलिए जो ए ओ है वो ओ सी, ए ओ ओ सी सोलह सोलह हो जाएंगे। तो ए ओ बराबर ओ सी बराबर सोलह सेंटीमीटर। इसी तरीके से बी ओ और ओ डी, बी ओ बराबर ओ डी, ये भी कितने होंगे, सोलह सेंटीमीटर। तो ये हम लिख सकते हैं कि बी ओ ओ डी सब हो गया। तो हम लिखेंगे आकृति में, आकृति में समकोण त्रिभुज बी ओ सी में। तो इस तरीके से हमने लिख लिया समकोण त्रिभुज बी ओ सी में कर्ण का वर्ग यानी कि बी सी का वर्ग। तो कर्ण की भुजा हम एक्स भी मान सकते हैं या बी सी, तो बी सी ही ले लेते हैं और टफ नहीं करना है इसको। तो बी सी का स्क्वायर बराबर लंब का वर्ग, लंब कितना है सोलह और आधार सोलह, तो सोलह का वर्ग प्लस सोलह का वर्ग, तो बी सी का वर्ग बराबर सोलह का वर्ग, सोलह गुणित सोलह करेंगे तो यहाँ पे कर लेते हैं तो सोलह की अगर आप पे दुनिया नहीं बनती है तो आप छः से कर सकते हैं, नहीं तो सोलह छः छियानवे, छियानवे की छः हासिल आ जाएगी नौ, और सोलह एकम सोलह और सोलह और नौ पच्चीस हो जाएगा, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो पच्चीस, तो दो सौ छप्पन आएगा। तो यहाँ पे आएगा दो सौ छप्पन, तो यहाँ पे भी आएगा दो सौ छप्पन। वर्ग हटेगा तो वर्गमूल, पहले इन दोनों को जोड़ लेंगे। हालांकि बी सी स्क्वायर बराबर दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन, छः और छः बारह, बारह की दो हासिल आ जाएगी एक, पाँच और पाँच दस और एक ग्यारह, ग्यारह की एक हासिल आ जाएगी एक, दो और दो चार और एक पाँच, पाँच सौ बारह, ये बी सी वर्ग होगा। अब वर्ग हटेगा तो वर्गमूल लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे। ये जो है भुजा है और भुजा का वर्ग तो हमें करना ही पड़ेगा, क्योंकि जब हमें वर्ग का क्षेत्रफल निकालना होगा तो हम लिखेंगे, इसलिए वर्ग ए बी सी, वर्ग ए बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, भुजा का वर्ग, भुजा का वर्ग, और इसकी कोई एक भुजा जैसे बी सी, तो बी सी का वर्ग लिख देंगे, लेकिन बी सी का वर्ग का मान कितना है पाँच सौ बारह, तो ये जो है पतंग के ऊपरी हिस्से का क्षेत्रफल आ जाएगा। लेकिन ऊपरी हिस्से में भी दो हिस्से हैं, फर्स्ट और सेकंड, तो फर्स्ट और सेकंड का क्षेत्रफल कितना होगा, बिल्कुल बीच से ये कटा है तो आधा आधा भाग होगा, इसलिए फर्स्ट व सेकंड दोनों इसके आधे के बराबर होंगे, तो इसका आधा फर्स्ट व सेकंड, इस तरीके से लिखिए, फर्स्ट का क्षेत्रफल या भाग एक का क्षेत्रफल, ऐसे भी लिख सकते हो। भाग एक का क्षेत्रफल कितना होगा, पाँच सौ बारह बटे दो कर देंगे, क्योंकि बराबर बराबर दो हिस्से हैं, तो टोटल पूरा पाँच सौ बारह है, तो उसका आधा करेंगे तो दो सौ छप्पन मिलेगा। तो भाग एक का क्षेत्रफल यदि दो सौ छप्पन है तो भाग दो का भी कितना होगा, दो सौ छप्पन। तो लिखेंगे भाग दो का क्षेत्रफल भी कितना होगा, दो सौ छप्पन। यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर लगा देना और यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर लगा देना। इसके बाद अब भाग तीन का क्षेत्रफल निकालना है, तो हम यहीं पे कर देते हैं भाग तीन के लिए, तीन के लिए। तो भाग तीन के लिए आप क्या करोगे सिंपली, या तो आप समद्विबाहु त्रिभुज है तो या तो आप लंब डाल दो ऐसा, ठीक है, तो इसका मान पाइथागोरस से ज्ञात कर लो, या फिर आप हीरोन का सूत्र लगा दो, तीन भुजाएं हैं तो हीरोन का सूत्र लगा दो। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे हीरोन का सूत्र लगा दूंगा, तो एस का मान, तो ए का मान मान लेते हैं छः सेंटीमीटर, बी का मान मान लेते हैं छः सेंटीमीटर और सी का मान मान लेते हैं आठ सेंटीमीटर। तीनों भुजाएं पता हो तो त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात हो जाता है। अब यहाँ पे एस का मान निकालेंगे तो तीनों का योग छः प्लस छः प्लस आठ और बटे कितना हो जाएगा दो, आठ छः चौदह, चौदह और छः बीस, बीस बटे दो। ठीक है, तो बीस बटे दो कितना हो जाएगा दस सेंटीमीटर। तो ये आ गया अर्ध परिमाप, इसलिए त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल। तो इसके लिए हम हीरोन का सूत्र लगाएंगे, under root S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। तो अंडर रूट एस, एस कितना है दस, और फिर दस माइनस ए, ए कितना है छः, फिर दस माइनस बी, क्योंकि एस का मान तो दस है, माइनस बी कितना है छः, और फिर एस का मान कितना है दस, दस माइनस सी कितना है आठ। तो आगे बढ़ते हैं, दस, दस में से छः चले जाएंगे तो बचेगा चार, दस में से छः चले जाएंगे तो बचेगा चार, और दस में से आठ चले जाएंगे तो बचेगा दो। कोष्टक हटाते जाएंगे तो गुणा आ जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे चार की जोड़ी बनेगी तो चार बाहर आ जाएगा और पाँच दूनी दस लिख सकते हैं इसको, ताकि दो भी इसमें निकल आए तो दो दो की जोड़ी बन जाएगी। तो दस को हम लिख सकते हैं पाँच गुणे दो, इसको आप ज्यों का त्यों लिख देते हैं चार गुणे चार और दो ये, तो ये चार की जोड़ी बनेगी तो चार बाहर, दो की जोड़ी बनेगी तो दो बाहर, पाँच अंदर रह जाएगा, तो चार दूनी आठ करनी पाँच। ये जो है समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल आएगा समद्विबाहु का। तो अब इसके बाद हम लोग रूट फाइव की जो है वैल्यू रख देंगे। तो इसका मान आपको याद रखना पड़ेगा जो कि होता है दो दशमलव दो तीन छः, ठीक है, या आप जीरो भी रहता है साथ में तो ये भी कर सकते हैं। अब आठ का गुणा कर दीजिए, आठ शून्य शून्य, आठ छः अड़तालीस, अड़तालीस की आठ हासिल आ जाएगी चार, आठ तिया चौबीस, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस, अट्ठाईस की आठ हासिल आ जाएगी दो, ठीक है। अब आठ दूनी सोलह और दो अठारह, अठारह की आठ हासिल आ जाएगी एक, आठ दूनी सोलह और एक सत्रह, और यहाँ पे एक दो तीन चार अंक बाद दशमलव एक दो तीन चार, सत्रह दशमलव आठ। तो इसको हम लिख सकते हैं सत्रह दशमलव आठ, ठीक है, सत्रह दशमलव आठ या फिर आठ आठ हो रहा है तो सत्रह दशमलव नौ भी इसको लिख सकते हैं लगभग। और ये metre square, sorry centimetre square आएगा क्योंकि सेंटीमीटर में हमें ये चीज़ें दी गई हैं। तो इसका आया है आंसर सत्रह दशमलव नौ और पूरे वर्ग का आया है पाँच सौ बारह, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं, इसमें थोड़ा सा और बचा है।
मतलब आप जमा के लिख सकते हो इसको थोड़ा सा कि भाग एक का क्षेत्रफल, भाग दो का क्षेत्रफल, भाग तीन का क्षेत्रफल, तो यहाँ पे आपको लिख लेना है इस तरीके से और आप आंसर लिख दोगे तो ये सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से बारह दशमलव दो का सातवां क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। अब आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट लेकर या वीडियो को पॉज करके नोट कर सकते हैं, जिससे क्या होगा कि आप नोट्स बना सकते हैं और परीक्षा के समय में नोट्स देख के रिवीजन कर सकते हो। ये इसका चित्र है, ठीक है। अब चित्र का साथ एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं इसको उठा लेता हूँ। अब इसके बाद मैंने ये उठा लिया, ये देखिए। अब यहाँ से आप पूरा बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ से लिखना है ये, ठीक है। तो आपने समझा है तो आपको तो मालूम है कहाँ से लिखना है, ठीक है। तो चलिए अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। Thank you.